आज हम बनाएंगे सच्चा साबू साबू दाना लॉली पॉप इसके लिए हमें चाहिए सच्चा साबू का साबू दाना एक कप सच्चा साबू साबू दाना ले इसे दो कप पानी में तीन गंटे के लिए भिगो ले नॉन्स्टिक पैन में एक बड़ा चम्मच मूँफली को रोस्ट कर ले कटोरे में एक मद्य मकार का उबला मैश के आलू ले इसमें भीगा हुआ सच्चा साबू साबू दाना डाले दो बारी कटी हरे मिर्च डाले रोस्टेड और क्रश कीवी मूँफली डाले एक चोथाई कप बीम्स और एक चोथाई कप गाजर डाले आदा छोटा चम्मच जीरा पाउडर एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और स्वाज अनुसा नमक डाले आदा छोटा चम्मच जीरा गालिक पेस डाल कर सभी चीज़े अच्छे से मिला ले लॉली पॉप बनाने के लिए वोडन स्पून या फिर स्टिक्स ले मैं यहाँ पे वोडन स्पून का इस्तिमाल कर रही हूँ नॉन स्टिक पैन में दो बड़े चमच तेल गरम करें और वोडन स्पून पे तयार किये हुए मिक्स्टर को लगा दें इसी तरह से सभी लॉली पॉप तयार करके गरम तवे पर रखते जाए इने मंदी आज पर कुरकरा होने तक सेख ले एक और से सिखने के बाद पलट कर दूसरी और से भी पका ले सच्चा साबू साबू दाना लॉली पॉप बन कर तयार है इने टमेटो केचप के साथ गरमा गरम परोसें